हमारे चैनल जोहूर क्रियेटर में आपका स्वागत है। अगर आपको हमारे वीडियो अच्छे लगते हो तो चैनल को सस्क्राइब जरूर करें। धोबी का गधा चतुराई भरी और धमाल मचाने वाली हिंदी कहानी एक बार की बात है। एक छोटे से गाम में एक धोबी रहता था। वह अकेला था और उसका सबसे अच्छा दोस्त उसका गधा ही था। धोबी और उसका गधा दोनों रोज सुभह सूर्योदय के साथ अपने काम पर निकलते थे। तभी एक बाग वहां से गुजर रहा था। बाग ने धोबी को देखा और गधे की खूबसूरत लगी और सोचा। ये गधा तो बहुत ही सुन्दर है। मुझे इसे अपना स्नेही बना लेना चाहिए। बाग ने उनके पास आकर कहा। अरे धोबी भाईया आपके यहां इ तुम्हें कुछ लाब हो रहा है लेकिन तुम इसे समझते कैसे हो यह तो सिर्फ एक गधा है। धूबी ने स्मरण किया कि यह बाग ही उसे उल्लू बना रहा है और गधे के बारे में नहीं जानता। उसने कहा भगवान की कृपा से यह गधा मेरे लिए बहुत अच्छा है वह मेरे काम में मेरी मदद करता है और मेरी आत्मा को शांती देता है इसलिए मैं इसे कभी नहीं छोड़ सकता। बाग बहुत ही हैरान हुआ और धूबी की समझ से अच्छी तरह से परिचित हो गया। उसने अपनी गलती मानली और माफी मांगी। धूबी ने उसे क्षमा क कर दी और दोनों अपनी यात्रा जारी रखी यह कहानी हमें यह सिखाती है कि हमें अपने साथ ही की एहमियत को समझना चाहिए और उन्हें सराहना करना चाहिए चाहे वह एक गधा ही क्यों नहीं वीडियो को लाइक करें कमेंट करें अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शे लुकरी